अब हम बात करते हैं एबनॉर्मल ओपरेशन्स की एबनॉर्मल ओपरेशन्स में कभी हैट है've कभी फञेट जोंर्ड हो जाता है तो ऐसी सिती में यह ब्लॉक LINE पर गाड़ी को लेना होता है कि बड़ा यार्ड है そरछ मुंट चलती रहती है तो ऐसी शिती में क्या किया जाता है मानेजी कोई point zone fail हो गया तो point zone fail होने पे सबसे पहले physical verification must होती है physical verification के 5 part है जसमें station master इस बात की तसल्दी करता है विफल हुए फेल हुए पॉइंट जोन पर कहीं कोई विखल पिछले स्टेशन से रोल डाउं वोके तो नहीं आ गया या कहीं कोई नॉन सिखना शंटिक हो नहीं चल रहा जिसके कारण पॉइंट के उपर कोई काड़ी हो और वो ट्रैक रेट शो कर रहा हो पॉइंट रेट शो कर रहा हूं नंबर तीन पॉइंट फ्रैक्चर भी इसका एक कारण हो सकता है नंबर चार बारिश के कारण या किसी अन्या कारण से वाटर लॉगिंग हो गई हो कांटे के ट्रैक शर्कट वाले भाग में इसलिए भी कांटा फिल हो सकता है नंबर पांच ट्रैक सर्कट ही फेल्ट हो गया तो इस बात की पुष्टी वहाँ पर पहुंचके हमने परसनली इसको चेक करना है क्या कारण है कि यह जो पॉइंट जों प्रिंग हो अगर कोई विकल रोल डाउन हो गया, वहाँ पे खड़ा है, या कोई नॉन सिगनल शंटिक मुवमेंट हो रहा है, या कोई ट्रैक फ्रेक्चर हो गया, तो इन तीनों कंडिशन्स में हम कांटे का अमर्जंसी ओपरेशन नहीं करें, वाटर लॉगिंग है, या ट्रैक सर्केट फेल ह तो उस सूरत में ही हम कांटे का अमर्जंसी ओपरेशन कर सकते, इस पैनल पर कांटे का अमर्जंसी ओपरेशन करने ये लिए, केवल एक बटन की सुविदा दी गई है, EWN की, या पर ETN बटन नहीं है, केवल EWN बटन है, EWN बटन की सीट खोलके, EWN बटन के साथ संबंधित कांटे को, कांटे के बटन को दबाया जाएगा, तो कांटे का अमर्जंसी ओपरेशन हो जाएगा, इसी बटन को ही दबारा दबाने से, कांटे को नौर्वन वर्रिवर्स किया जा सकता है, आपका सेक हो गया, वांची दिशा में आपको चाहिए, उस वांची दिशा में ये सेक हो गया, उसके बाद आप रूट लेते हो, रूट में अगर ये कांटा आपका लॉक हो जाता है, तो, नौर्मल सिगनल से गाड़ी अंदर नहीं आई, क्योंकि पॉइंट जोन रेड है, आपने कांटा वांची दिशा में सेट कर लिया, लेकिन, सिगनल डाउन नहीं होगा, तो उस सूरत में क्या करेंगे, कॉलिंग ओन सिगनल का प्रियोग करेंगे, कॉलिंग ओन सिगनल के प्रियोग से ही गाड़ी को अंदर लिया आई,